बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में दुपट्टे पर लेस लगाने का तरीका बताऊंगी। इसके लिए सिल्क की डेढ़ इंच की मैंने ये पट्टी ली है। इस पर मैं ये लेस रखकर स्टिच करूँगी। इसको उल्टा रखना है लेस को और इसके किनारे पर हमने स्टिच करना है। आप कोई सी भी लेस लगा सकती हैं। मैंने ये वाइट कलर की लेस ली है। मेरा दुपट्टा ढाई मीटर का है, इसलिए मैंने साढ़े आठ गज लेस और सिल्क की पट्टी ली है। इसको रखते हुए हमने पूरा कंप्लीट करनी है ये पट्टी, और ये अच्छे से देखिए कंप्लीट हो गई है, मैंने स्टिच कर ली है। इसके बाद दुपट्टे पर ऊपर की तरफ से डेढ़ इंच का फासला छोड़ते हुए हमने नीचे से ये सिल्क की पट्टी को लगाना है। और जो सिलाई हमने लगाई थी लेस लगाते हुए, उसी सिलाई को देखते हुए हमने स्टिच करना है। और एंड तक लेते हुए जाना है। बाज़ दफ़ा दुपट्टे में और भी आ जाती हैं, आपने दुपट्टे को ज़रा खींचते हुए स्टिच करना है। और इसका किनारे भी बहुत ही सफाई के साथ हमने स्टिच करना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और share करना मत भूलिए। बेल आइकन के बटन को प्रेस ज़रूर कीजिए। और ये हमने किनारे को मोड़ा है और इसको स्टिच करना है इस तरीके से। बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से ये हमारी लेस लगेगी और बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। और ये फालतू जो फैब्रिक नज़र आ रहा है इसको आपने कट कर लेना है बाद में। अगर आपके दुपट्टे पर उरेब आती है या फालतू फैब्रिक नज़र आता है तो आपने भी कट करना है। इसको एंड में हमने इसको स्टिच किस तरह करना है ये देखें। पहले हमने ये एंड का हिस्सा स्टिच करना है, फिर हमने देखना है ये कितना हमने बढ़ाकर इसको कट करना है। इसको हमने कट किया है और इस पर हमने सिलाई लगानी है। आप एक दो सिलाई लगा सकती हैं।
सिलाई लगाने के बाद हम इसको कट कर लेंगे। फिर हमने एक और सिलाई इसके ऊपर लगानी है पक्का करने के लिए। देखिए स्टिच हो गया हमारा ये जोड़। इसको सीधा करते हुए हमने प्रेस करना है और प्रेस करने के बाद इसको उल्टी साइड से हमने स्टिच करना है दूसरे सिरे को। हाथों के साथ प्रेस करते जाएंगे, मतलब सही करते जाएंगे क्योंकि सिलवट ना आए। और इसी सफाई के साथ हमने स्टिच करते चले जाना है। और इसके किनारा देखिए इस तरीके से स्टिच करना है, डबल लेते हुए हम दूसरे किनारे पर लेके जाएंगे और स्टिच करेंगे। इस तरीके से दुपट्टे में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी और हमारी लेस भी बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। और ये तरीका बहुत ही इजी है, आप आसानी के साथ इसको स्टिच कर सकती हैं। ये सिल्क का जो रिबन मैंने यूज़ किया है, अब इसके बदले आप जो है फैब्रिक पट्टी भी यूज़ कर सकती हैं। अपनी कमीज़ की, अपनी शलवार की पट्टी भी आप काट कर इस पर लगा सकती हैं, लेकिन मैंने ये सिल्क का रिबन यूज़ किया है जो बाज़ार से आसानी के साथ मिल जाता है। और इसकी किनारी हमने अच्छे तरीके से फोल्ड करनी है और इसका पल्लू भी हमने अच्छी तरह स्टिच करते चले जाना है। और इसी तरह हमारा ये दुपट्टा अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और share करना मत भूलिए। बेल आइकन के बटन को प्रेस ज़रूर कीजिए कि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और ये दुपट्टा कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना, यकीनन आपको पसंद आएगा। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।